So hello boys and girls, I am back after a long time and आज मैं एक ऐसी स्टोरी आप सबको सुनाने जा रहा हूँ। पहली बात तो स्टोरी टाइम वीडियो में बहुत टाइम बाद बना रहा हूँ। मैंने अभी कुछ दिनों पहले ही अपनी एक स्टोरी टाइम वीडियो देखी एंड then I realise कि यार मैंने बहुत टाइम से स्टोरी टाइम वीडियो नहीं बनाई। ऑलमोस्ट एक साल होने को है, एक साल आप कह लो हो चुका है मैंने स्टोरी टाइम वीडियो नहीं बनाई। बहरहाल सबसे पहले तो thank you so much for one K subscribers. Finally हमारे वन के सब्सक्राइबर्स हो गए। जितने भी लोगों ने सपोर्ट किया, जो कुछ सब्सक्राइबर्स ऐसे भी हैं जो बहुत ही पुराने सब्सक्राइबर्स हैं, जो जब 2020 में मैंने अपना चैनल स्टार्ट करा था उस टाइम से देखते आ रहे हैं। देन लोग जुड़ते गए जुड़ते गए एंड आई होप कि आप लोगों का सपोर्ट ऐसे ही आता रहेगा। तो बहरहाल शुरू करते हैं आज की कहानी। ये कहानी अभी एक हफ्ते पहले ही हुआ है मेरे साथ, ठीक है, ज़्यादा पुराना वाक़या है नहीं ये, तो मैंने सोचा कि आप लोगों के साथ शेयर करूं क्योंकि ये बहुत ही दिलचस्प वाक़या है और इस वाक़ये से तुम लोगों को कुछ चीज़ें सीखने को भी मिलेंगी। अब हुआ ये कि मैं थोड़ा सा मेंटली डिस्टर्ब था, मतलब अल्हम्दुलिल्लाह I am mentally stable. Mentally stable होना और मेंटली डिस्टर्ब होना दो अलग चीज़ें हैं, तो गौर से सुनना। तो ये सीन था कि यार मैं सो नहीं पा रहा था, मुझे नींद नहीं आ रही थी। एक दिन हुआ, दो दिन हुए, तीन दिन हुए, चार दिन हुए, भाई चार दिनों में मैं सिर्फ और सिर्फ नौ घंटे सोया था। सिर्फ नौ घंटे चार दिनों में। पहले दिन मैं चार घंटे सोया, दूसरे दिन एक घंटे सोया, तीसरे दिन दो घंटे सोया और चौथे दिन भी दो घंटे ही सोया। अब ऑब्वियस सी बात है, जब तुम्हारी नींद पूरी नहीं होगी, स्पेशली इस केस में जब चार दिन में तुम सिर्फ नौ घंटे सोए हो, साइंस कहती है कि इंसान के लिए दस घंटे सोना बहुत ज़रूरी है। अगर दस नहीं हो सकता तो आठ घंटे मिनिमम सोना ही चाहिए उसको। आठ से दस घंटे सोना इंसान के लिए लाजिम है, तभी आपका माइंड फ्रेश रह सकता है। एंड मेरा दिमाग इतना डिस्टर्ब है, मुझे छोटी छोटी बातों पे गुस्सा आ जाता था, ठीक है। ये अभी एक हफ्ते पहले की बात है। मेंटली तो मैं डिस्टर्ब था कुछ चीज़ों की वजह से, जिसकी वजह से नींद नहीं आती थी। अब नींद नहीं आ रही, पहली चीज़ तुम्हें गुस्सा बहुत आएगा, क्योंकि एक जब इंसान को नींद नहीं आती ना, तब भाई उसको अगर तुम इतना भी कह लो ना कि भाई थोड़ा सा साइड पे हो जाए या थोड़ा सा खिसक जा, उस बात पे भी उसको गुस्सा आ जाएगा कि तूने मुझे बोला कैसे कि यहाँ से खिसक जा। लिटरली ऐसी फीलिंग होती है तुम्हारी उस वक्त, क्योंकि ऑब्वियसली नींद तुम्हारी पूरी है नहीं एंड गुस्सा तुम्हारा पीक पर है, पहली चीज़। दूसरा, आंखों को चाहिए आराम, ब्रेन को चाहिए आराम, बॉडी को चाहिए आराम, हड्डियों को चाहिए आराम। एंड ऑब्वियसली भाई जब तुम नहीं सोते, नींद पूरी नहीं है, तो जाहिर सी बात है यार चिड़चिड़ापन पैदा हो जाता है इंसान में। बट फाइनली पांचवें दिन मुझे नींद आ गई। अब नींद आ गई, मैं जब सोता हूं ना, मुझे नींद आती नहीं है, मुझे नींद बहा के ले जाती है। मैं इतना सोता हूं, मतलब जब मैं सोता हूं ना तो मैं सो ही जाता हूं, समझ रहे हो ना। एक मरतबा फिर सुनना, मुझे नींद आती नहीं है, मुझे नींद बहा के ले जाती है। तो नींद आ गई मुझे किसी तरह, बट अचानक से मैं ये फील कर रहा हूँ कि यार मैं उठ नहीं पा रहा, मतलब मेरी, मैं होश में हूँ, ठीक है, मैं होश में हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह सांस चल रही है मेरी, बट मैं उठ नहीं पा रहा, मेरे हाथ पैर किसी ने जैसे जकड़े हुए हैं, ठीक है, मैं चाह के भी हिल नहीं पा रहा। अब ज़ाहिर सी बात है, मैं चार दिन से सोया नहीं हूँ, अभी सोया हूँ और डेढ़ घंटे बाद मुझे ऐसा फील हो रहा है कि मैं हिल नहीं पा रहा भाई। एंड इस दिन जो मैं सोया हूँ ना, सोने से पहले मैंने मूवी देखी थी द नन, हॉरर मूवी। दुनिया ने तो कब की देख ली, मैंने अब जाके देखी है। यही कोई तकरीबन मेरे ख्याल में सुबह के साढ़े छः सात बज रहे थे, ठीक है, रूम की लाइट्स ऑफ एंड मुझे ऐसा लग रहा है तो जो नन है इस मूवी की, वो जो चुड़ैल, वो भूत, वो मेरे सामने से आ रही है। अब मैं चाह के भी नहीं हिल पा रहा। अब मैं चाहता हूँ मैं हिल जाऊँ, ठीक है, लेकिन मैं हिल नहीं पा रहा। अब मैं हिल नहीं पा रहा एंड देन फिर वो आती है, आती है, आती है, मेरे पास आके <laughs> ऐसे करती है। इतना काफ़ी है भाई किसी भी नॉर्मल इंसान की फाड़ने के लिए। यू कांट बिलीव कि यार जैसे ही मैंने पलक झपकाया ना, आंखें बंद की और खोली, वो नन गायब। चलो किसी तरह हैंडल करा खुद को, देन फिर मैं उठा। अब मैंने मैं ये, ये सोचने लगा कि यार पहली बात तो रमज़ान का महीना है, रोज़े के अंदर हूँ मैं, तो ये कैसे हो सकता है मेरे साथ। देन फिर मुझे रियलाइज़ हुआ कि भाई रमज़ान में शैतान बंद होता है, जो है ना, जिन जिन्नात तो होते ही हैं। तो मैं मैं परेशान हो गया कि भाई किसको बताऊं, किसको बताऊं। लाइक घर वालों को बोल नहीं सकता ऑब्वियसली, घर वाले कहेंगे सब फ़ोन की गलती है, दिन भर तुम फ़ोन में पड़े रहते हो, इसी की गलती है, कुछ भी हो घर वाले फ़ोन को ही ब्लेम करते हैं। देन हुआ ये कि मैंने अपने एक दोस्त को फ़ोन मिलाया, उसको मैंने बोला, देन वो कहता है कि भाई पक्का तेरे कमरे में है ना जो कोई हिसाब किताब है, भाई तू ये कर तू वो कर। उसने मुझे बहुत सारे टोटके बताए, मैं हैरान हूँ यार ये बोल क्या रहा है भाई, कोई एक टोटका बंदा बताता है, उसने दुनिया भर के टोटके मुझे बता दिए। उसने मुझे इतने टोटके बताए जैसे मैं कोई नॉर्मल घर में नहीं, कोई अस्सी साल पुरानी हवेली में रहता हूँ। तो फिर मैंने दूसरे दोस्त को भी कॉल किया एंड उस समझदार इंसान ने, जो मेरा दूसरा दोस्त था, वो मुझसे पाँच साल बड़ा है, I am nineteen years old and he is twenty four years old. उसने मुझे कहा कि भाई तूने कोई भूत वूत नहीं देखा, तुझे स्लीप पैरालिसिस हुआ है। तो मैंने कहा ये क्या होता है भाई? तो कहता है स्लीप पैरालिसिस और हेल्यूसिनेशन, इन दोनों का कॉम्बिनेशन जो है ना बड़ा खतरनाक होता है। इन दोनों में होता ये बेसिकली कि आप वो चीजें देखने लगते हो जो रियलिटी में एग्जिस्ट ही नहीं करती। एंड उसने मुझे ये भी पूछा कि तुमने सोने से पहले कुछ किया था या कुछ देखा था? मैंने कहा यार रमजान का महीना है <laughs> कैसे कुछ कर सकता हूँ। तो वो कहता है अबे मेरा मतलब वो नहीं है भाई, मतलब तूने कुछ ऐसा देखा जो तेरे पे इफेक्ट कर गया या फिर तू तेरी नींद पूरी नहीं है क्या? मैंने कहा हाँ यार मैं चार दिनों में सिर्फ नौ घंटे सोया हूँ। उसके सामने मैंने सच्चाई खोल दी। तो कहता है अबे पागल इंसान, तू एक तो चार दिनों में सिर्फ नौ घंटे सोया है, नींद तेरी पूरी है नहीं, तुझे नींद की ज़रूरत है। क्योंकि एक होता है ना कि जब आप एक टाइम होता है कि आपकी बॉडी कहती है कि यार बस कर जा भाई, बस कर जा, अब नहीं होता। ऑब्वियसली आंखों को आराम चाहिए, ब्रेन को आराम चाहिए, बॉडी को आराम चाहिए, एंड मैं वो आराम दे नहीं पा रहा था अपनी बॉडी के इन सब पार्ट्स को। तो ऑब्वियसली ये सब तो होना ही था। उसने मुझे कहा कि नींद तेरी पूरी है नहीं, जब तू अपनी बॉडी को आराम नहीं देगा तो ये सब तो होगा। एंड मैंने नींद, मैंने उसको कहा कि यार सोने से पहले मैंने द नन मूवी देखी, तो कहता है बस यही एक तो नींद पूरी ना होने की वजह से तेरी बॉडी बहुत ज़्यादा थक गई है, तेरी बॉडी को रेस्ट की ज़रूरत है, स्लीप पैरालिसिस एंड दूसरी चीज़ हेल्यूसिनेशन। तो अब मैं समझ गया कि भाई हाँ ऐसा कुछ है नहीं, कोई नन वन एग्जिस्ट नहीं करती है यहाँ पे। तो मैं भाई समझ गया कि ये सब मेरा भ्रम था। वो हिंदी में कहते हैं ना भ्रम, उर्दू में मन का वहम, तो वहम था ये सब। तो हाँ, फिर अगले दिन, अगले दिन मैं सोया। उस दिन मैं भाई फुल रेडी हो चुका था। मैंने कहा आज भाई नन को आने दो, आज नन की जो मैं हालत करूंगा, नन को तो लन चढ़ा के जाऊंगा मैं। मैं सोया और मैं इंतजार करता रहा कि अभी नन आएगी, अभी नन आएगी, लेकिन नन नहीं आई। क्यों? क्योंकि इस मर्तबा मेरा माइंड रेडी हो चुका था ये एक्सेप्ट करने को कि ये सब हेल्यूसिनेशन है, रियलिटी नहीं है। लास्ट टाइम मुझे लगा कि भाई कोई भूत प्रेत चुड़ैल आत्मा मेरे कमरे में आ गई है, लेकिन ऐसा नहीं था, ठीक है। इस टाइम मेरा माइंड, क्योंकि होता है ना यार एक चीज़, जब देखो आपको अगर पता है, फॉर एग्जांपल आप एक मूवी देख रहे हो, आप, आप एक गेम खेल रहे हो, आपको पता है कि अभी जंप स्केयर आएगा, तो आप उतने नहीं डरते, आप उतना ज़्यादा नहीं डरते, आप जो है ना नॉर्मली रहते हो। लेकिन अब आपको एक, एक मूवी के या एक गेम के बारे में नहीं पता, आपको पता नहीं कि इस मोमेंट पे जंप स्केयर आएगा, ऑब्वियसली भाई झटका लग जाता है ना इंसान को। तो इस चीज़ से मुझे ये ज़रूर सीखने को मिला कि नींद बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है एंड नींद अल्लाह की नेमत है। भाई यकीन करो, अगर तुम्हें नींद आ रही है मस्त सो जाओ, मत सोचो दुनिया के बारे में, टाइम पे सो जाओ, टाइम पे उठो, तुम्हारी सेहत भी अच्छी रहेगी और ये सब होगा भी नहीं तुम्हारे साथ। मैंने कैरी मिनाटी की एक क्यू एन ए वाली वीडियो देखी थी बहुत टाइम पहले, तो उस क्यू एन ए एपिसोड के अंदर कैरी ने, कैरी से किसी ने पूछा था कि आपको इतने अच्छे अच्छे आइडियाज़ कहाँ से आते हैं, इतने क्रिएटिव आइडियाज़ वीडियोस बनाने के लिए। तो कैरी ने एक बहुत ही अच्छा रिप्लाई दिया था, आप अपनी नींद पूरी करो, आपका दिमाग ऑटोमेटिकली चलने लगेगा। और बिल्कुल सच है, अगर आपकी नींद पूरी है आपका दिमाग चलने लगेगा भाई, चलने क्या मैं कहता हूँ दौड़ने लगेगा। तो इसकी एक छोटी सी एग्जाम्पल इट मूवी से ले लो। इट मूवी, उसके अंदर ये होता है ना कि वो जो जोकर होता है, वो जो क्लाउन पेनी वाइज, जो 27 सालों में एक बार आता है और सबको खा के चला जाता है, फिर 27 साल सोने। जिन्होंने वो मूवी देखी उनको पता है, बहुत फेमस मूवी है, अगर नहीं देखी तो हाईली रिकमेंडेड, ज़रूर देखना। दो पार्ट्स हैं उसके। तो इट मूवी में जो पेनी वाइज होता है वो कैरेक्टर्स को उन चीज़ों से डराता है जिनसे वो एक्चुअल में डरते हैं, एंड उसकी सबसे बड़ी ताकत ही डर होती है। तो ये होता है जब आप डर का सामना करते हो तभी आप डर को हरा पाते हो, क्योंकि उस जोकर को पता है कि अगर ये बच्चा इन्फेक्टेड चीजों से, ज़ॉम्बीज से डरता है तो वो उसके सामने वही चीज भेजेगा, लेकिन अगर वो नहीं डरा तो वो कमजोर होता जाएगा। एंड चैप्टर 2 में वो इसी चीज का फायदा उठा के उस जोकर को मारते हैं। स्पॉइलर दे दिया मैंने। तो ये एक छोटी सी कहानी थी मेरी जिंदगी की कुछ दिनों पहले की। एंड अगर आप लोगों को और कहानियां सुननी है, मेरे पास बहुत कहानियां सुनाने को। एंड जाते जाते एक छोटी सी अनाउंसमेंट है, मैं इस वीडियो के कमेंट सेक्शन के नीचे आप सबको कह रहा हूं कि अपने अपने सवालात छोड़ दो, ठीक है। जितने भी लोग जो सवाल पूछना चाहते हैं क्यू एन एपिसोड के लिए, तो मैं क्यू एन एपिसोड बहुत जल्द बनाने वाला हूं। आप सब लोग अपने सवालात छोड़ सकते हो इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में, तो मैं क्यू एन एपिसोड बनाऊंगा, उसमें उनके जवाबात ज़रूर दूंगा, ठीक है। क्योंकि मैंने बोला था कि वन के सब्सक्राइबर्स पे मैं क्यू एन ए ज़रूर बनाऊंगा। सो आई होप कि आप सबको ये स्टोरी पसंद आई। एंड लाइक करना ना भूलिए इस वीडियो को, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। एंड मैं मिलूंगा next time with more videos, with more story times. तब तक के लिए गुड बाय।